पाकिस्तान को नया आर्मी चीफ मिल चुका है पहले से ही माना जा रहा था कि इम्रान खान के दुश्मन और भारत से नफरत करने वाले लेफटेनेंट जनरल असीम मुनीर को ही पाकिस्तान का नया आर्मी चीफ बनाया जाएगा असीम मुनीर को जनरल बाजवा का भी करीबी माना जाता है बाजवा ने ही असीम मुनीर को IASI चीफ बनाया था IASI चीफ रहते हुए ही असीम मुनीर ने प्रधानमंतरी आफिस की जासूसी की थी वो समय इमरान खान प्रधानमंतरी थी आपको याद होगा कि जम्मू कश्मीर के फुल्वामा में हुए आत्म घाती हमले में CRPF के 40 जवान शहीद हुए थे इस आत्म घाती हमले के पीछे असीम मुनीर का भी हात होने की बात सामने आई थी फुल्वामा का बदला लेने के लिए जब भारत ने एर स्ट्राइक की थी तो असीम मुनीर ने इमरान खान से भारत पर हमला करने की बात कही थी लेकिन असीम मुनीर से अपनी निजी लड़ाई के कारण इमरान खान ने उन्हें I.S.I. पद से हटा दिया पहराल भारत को ये तो पता ही था कि उसको धमकी देने वाला ही पाकिस्तान का नया आर्मी चीज़ बन रहा है तो भारत ने भी असीम मुनीर के आने